हलो वेलकम टू डॉक्टर एन वायर यूट्यूब चैनल आज का जो टॉपिक है वो है एन ओवर्वीव आप दे यूरिनेरी सिस्टम अगर आप लों को ये वीडियो अच्छा लगेगा तो हमारी चैनल को सबस्क्राइब कर दिजेगा और वीडियो को लाइक कर दिजेगा चल लों यह दोनुजों से कॉंजिम हो जाते हैं तो उसके साथ क्या हो जाते हैं हमारी बाड़ी के लिए वीडियो के सेरीージon आगर यह तिनों प्रडेक्ट हो जायेंगा तो वह हमारी बाड़ी के लिए एक टॉक्सिक बन जाता है इशलीए यह जो waste products होते हैं, इनका remove होना हमारी बाड़ी के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं, जो respiratory system है, वो क्या remove करता है? यहां पर मैंने mention कि है, components of urinary system, इनके बारे में detail से पढ़ेंगे, नेक्स्ट वीडियो में, सबसे पहले आते हैं, kidney, ureterus, urinary bladder और urethera, kidney जो होते हैं, एक human beings में दो kidneys रहते हैं, इनका काम होता है, filter करना है, waste products को blood से, फिर इनको excrete करना है, into fluid, उस fluid को बोलते हैं, urine, फिर आते हैं, ureterus, ureterus भी दो रहते हैं, तो ureterus क्या काम करते हैं, ये kidney से urine को pass करते हैं, और कहां pass करते हैं, urinary bladder में, तो ये जो urinary bladder होता है, ये इस urine को store करता है, और इसके बाद आता है, ureterus, ये external component रहता है, urinary system का, ये excrete करता है urine को हमारी बाड़ी से, यहां पे मैंने छोटा सा diagram देखा है, ये दो kidneys होते हैं, और ये जो kidneys से, यहां से, एक side से, और यहां से, एक side से, निकलता है, इनको बोलते हैं, ureterus, और ये जो यहां पे, ये थेले टाइप कर रहता है, इसको बोलते हैं, urinary bladder, और जहां से, जहां से हमारी बाड़ी से निकलता है, उस opening को बोलते हैं, ये तीनों, ये चारों component जो होते हैं, यही मुलब चार component, मुलब कान अश्यूट करते हैं, urinary system को, please subscribe our channel, like and share the video, for notification please press the bell icon, thank you.